नमस्का टाइमेद दिग नियुज ओले स्वागतम जनाईशू मौई जोतिति बश्चाँ अलो मुआ रित्यस्पिन खर्मा एक बिखेग खबर लोया हीशू एक होट सोरकारा इस्सा कोईले असल्टे की कोडिबो नौरे जोतिति आजी ताके प्रमान कोई देखवाईसे अर्बीन केजरी पाले कोभीडत ख्योतिक्रस्तों हकोलार भाबे होटू हारोतोर इटी हाखत ब्रिहात रिलीफ पेकेस ए मुहुर्ट दिल्लिर मुख्ण मुख्ण मुट्री गड़ा किये लोया हीशे आमे आताता के कम किनुन ए खाहई च mog souvent हुनिल्या आपुनिय। है सेलुगत दी बॉले मुख्णaid आई गरै की दिलीर मुख्ण मुख्ण प्रिक व कहना कोई मां। कोर्पला दोका पासे होकलू भीवराद दांगी धोरिसे neither the अ inicial Coral Corby to कभिदर्फलाद ख्यत्रस्तोप पर्यालोग दिल्ली सरकार ब्रिहद हका कभिदार्फलाद वनाथवा हीखु हकलोग17 until 25 तोका कोई दिल्ली सरकारे क्या मलझ हिमाने नहोद में 25 बसरोलोग ट्याहिं लूक बिना मुलिया हिख्का प्रधान कोरीब पसिस पसोरले दिल्ली सरक्या हाहाज़ा पुढ़ान कोई धाकिब अनार्खी खोग तारलोगोते जोदी कुलुए अटा पोरियालार उपार्जन काईर कोभीटत मृत्तु होई से महें पसिस ख़ तका कोई हाहाज़ा दिब कोभीटत निहातार पतित tou पोरियाला पंचाढ़ आफ्याज़ीर 65,000 पोरियाला। दिल्लीरhesion había कोभीटत मृत्त पोरियाला तो केजी बिना मूलिया र्यस्वन दिया र्किद्धधां तो इछे यारे यहांडियो स्पाइब पासो इड्ली मेधा योपासो इड्ली हो गुझाजिए तबासो ये लिव बासो इड्ली रूसो औरोैं नूसे घ्ली पासो अलत्यों यॹा गुझा जिडावा श्थीर लेगार्वन कीशिए और भीफ खुझाड नाय। जदिट हीखुअ था पिट्री मात्रे मित्तु है दिखा भीषियों करें महें personijke कर दिखार कता क्योंच कि एज्वरे उपार्चन करें पोरियलर मित्तु हैं कोड़ा जबीस कर्सार्फधाट गड़िया क्यों आपाइट कोई दागर कथात। आजी अर्बीन केज़री बले हंगबात मेल खटात रेटिस्पीन अभखिखत तेया उनलेक कोरिशे आमी इमान ब्रिहत ब्रिहत घुखना कोरिशु। प्रस्थ आहिवाईश्ज। जिनके दोनों माबाप की मौत हो गई उन दोनों माबाप की चाहे करोना से मौत हुई या ऐसे भी परिवार हो सकते हैं जिसमें एक माबाप में से एक पहले से ही उसकी मौत हो चुकी थी और जो दूसरे थे उनकी अब करोना से मौत हो गई मतलब दोनों में से एक की कम से कम करोना से मौत हुई और बच्चे बनात हो गया है। ऐसे में हर बच्चे को धाई धाई हजार रुपे महीना दिया जाएगा पच्चिस साल की उम्र तक और उन बच्चों की शिक्षा फ्री की जाएगी उन बच्चों को मुफ्त शिक्षा दिल एहम कदम दिल्ली सरकार उठा रही है अगले कुछ दिनों के अंदर इसको लागू कर दिया जाएगा कैबिनेट से इसको पास करा दिया जाएगा ऐसे कई परिवार है जिनके यहां कमाने वाले विक्ति की मौत हो गई वो विक्ति कमाता था हर महीने घर में कुछ लेके आते थे उन्हीं की वज़े से परिवार चलता था ऐसे परिवारों में जिन में कमाने वाले विक्ति की मौत हो गई उनमें वो एक्स ग्रेशे अमाउंट के साथ साथ धाई हजार रुपे महीने की पेंशन भी शुरू की जाएगी अगर पती की मौत हुई तो वो पेंशन पत्नी को मिलेगी पत्नी की मौत हुई तो वो पेंशन पत्नी को मिलेगी अगर कोई व्यक्ति विवाहित नहीं था तो उसके माबाप को वो पेंशन मिलेगी लेकिन डाई हजार उपर उस परिवार को हर महीने पेंशन दी जाएगी जहां जिनके परिवार में कमाने वाले व्यक्ति की मौत हुई है ऐसे बच्चे, ऐसे कई लोग हैं जिन लोगों की करोना की वज़े से मौत हो गई उन सभी लोगों से हमारी सहानू भूती है के उपर, अपने उपर कितनी बड़ी गाज गिरती है आपके इस लॉस को, इस ख्षती को हम पूरा तो नहीं कर सकते हैं लेकिन इस मुसीबत के घड़े में आपको थोड़ी सी मदद कर सकते हैं तो ऐसे हर परिवार को जिनके यहां करोना की वज़े से मौत हुई है उन्हें पचास-पचास हजार रुपए का मुआफ़जा दिया जाएगा एक्स ग्रेशे अमाउंट मुआफ़जा दिया जाएगा तीसरा करोना की इस महमारी के दौरान एक आम आदमी को चारों तरफ से मार पड़ रही है करोना की वज़े से लॉकडाउन लगाना पड़ा है लॉकडाउन की वज़े से लोगों की रोज़गार खतम हो गए कई लोग ऐसे हैं जिनके घर में खाने की भी दिक्कत हो रही है, राशन की दिक्कत हो रही है जिनके घर में करोना हो जाता है, उनको दस तरह की समस्याई है उनको बिमार आदमी को लेके अस्पताल लेके जाना पड़ता है सरकारी अस्पतालों में तो इलाज मुफ्त है लेकिन प्राइवेट अस्पताल के अंदर अच्छा खासा पैसा लग जाता है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके घर में उनके अपने अपने लोगों की मौत हो गई जो उनके कमाने वाले थे उनके घर में उनकी मौत हो गई अब घर में कोई कमाने वाला नहीं बचा कई बच्चे ऐसे हैं जिनको मैं जानता हूँ जिनके दोनों माबाप चले गए कई बुजूर्ग ऐसे हैं जिनके कमाने वाले बच्चे चले गए पिछले कुछ दिनों से हम लोग इसी के उपर मंथन कर रहे थे कि किस तरह से इस वक्त हम हमेशा कहते हैं कि दिल्ली के दो करोड़ लोग हम सब एक परिवार हैं किस तरह से इस वक्त हम लोगों की समस्याओं को दूर कर सकें तो आज स्विचार मन्थन के बाद चार हम लोग घोशनाएं करने जा रहे हैं और मैं उमीद करता हूं कि ये जो चार कदम हम उठाने जा रहे हैं इस से लोगों को इस मुसीबत के वक्त में काफी राहत मिलेगी पहली चीज़ दिली में 72 लाख लोग ऐसे हैं जिनके पास राशनकाड है जिनके पास राशनकाड है उनको सरकार हर महीने पांच किलो राशन देती है चार किलो गेहूं एक किलो चावल इस महीने ये पाँच किलो राशन जब देती है सरकार हर महीने तो उनसे थोड़े बहुत पैसे लिये जाते हैं इस महीने ये राशन उनको फ्री दिया जा रहा है उनसे पैसे नहीं लिये जाएंगे इसके अलावा पाँच किलो और राशन केंद्र सरकार से प्रधान मंत्री जी की स्कीम के तहट और दिया जा रहा है वो भी मुफ्त दिया जा रहा है तो हर राशन काड़ धारी को 10 किलो राशन इस महीने मिल रहा है जो कि मुफ्त होगा 5 किलो दिली सरकार की तरफ से और 5 किलो केंदर सरकार की तरफ से लेकिन दिल्ली में केवल 72 लाख राशनकार धारी हैं ये 72 लाख का कोटा केंदर सरकार ने हर राज्य का एक कोटा फिक्स किया है कि इतनी राशनकार धारी होंगे तो नए राशनकार अभी नहीं बन सकते लेकिन ऐसे कई कि लोगों के लिए जिनके पास राशन कार्ड नहीं है उनको भी दिल्ली सरकार अब राशन देने जा रहे हैं जो जो लोग कहेंगे कि हम गरीब हैं हमें राशन चाहिए उन लोगों को राशन दिया जाए अर्यामी अतालोकोग देखवालो अर्वीन केजरिवालाजे हंगबात मेल पाती एकेता को था उल्लेख पोईशे नितुस्वीन देखी बुले पागोईशे जीविलाग ब्रिहत हिद्धान दोल्वा होईशे एकेप रेसोन दियार प्रा आरोंभा करी पेंसोन दिया लोईके क अभीडर पंक्रमनर पासोत, कंट्राकर पासोत है तु भारतर इठीहा होत इमानाता ब्रिहत हाहर जो सरकार रखरपरा दिया हुशे इता कल्पोना करीबो नुवारा हाहिच्या प्रदान घुखना करी से त्यों प्रथम को ठाया जे उपार्जन को मुल उपार्जन करी जे दिम इत्तु होई से तेन ते और पोरिबार हर्ग बा निकततम आत्मियोग पेंसोन दियाबो याद के दांगार घुखना की होबो पर इता पोरियालो पेंसोन प्रदाम कोरीबा आजी बहुत जी आए ठाकालेगे तो दांगार घुखना कोरी से जी होगल हीखोर अनात होई से कोवीटर फोलो तेनलुकोक माहे पोसीश कोटोगा के दिवा पोसीश बोसर बयोक नुहालेके कोम्प्लेट हीखा फ्री कोई दिशे को याथ के दांगार घुखना की होबो पर आसल ते हेका ना मी कोई सू जे एखन सोरकारे जुदी इस्सा कोरे की कोई भोना अथा सो आमार ओखमा तू एने खाहेज जो दिया कोथा ता दाभी उथिया से किनो अखमा है तो इमान तका किनो अर्भीन के जोला होको के दागर को अधाता को इसे तेहलो के इमान दिने कोराप्शन नो कोई ले दूर्णी नो को इले कोई तेहलो के पहसा दिबोबारी से किनो अखमार प्रेक्षा पता जो दी सा एड़ाभी तु विभीन ना उत्थापन कोई से एडिया फो तर हाधारन लुके सरकार दाभी उत्थापन कोई से जी होकल लुग ख्योती ग्रस्त होई से तेहां लुका खाहट जो दियो किनो एम हुटत अखम सरकारे अबेदान जना बलो गया होई से रासकुखलोय अपना लुके दान बढ़ोंग निर दियो जद्धाफन कोरी नीब परा पेंस्वेस गोखना कोरी से बिनामलिय खिक्षा गोखना कोरी से महाए पोसिष को तो कोगा को सच्वच्टश को अब्यां बिनकेज्री बाले यह दरी हो खोल दीघ होको नीटा होई से लिए तो अब फुल प्लेट चुच्वाए नीट भी अज अगुड़ोंग प्कश्ता पहतर राखी शू एटा दांगर खबर आमी अताल को गेमु हुट्ट जनायाशू कोभीडर फलत ख्यतिकस्ट परियाल हमुहलोई दिलनी सरकारर ब्रिहत हका की की कोठा कवा होई से कोभीडर फलत अनाथवा हिखु हकालोग महें 25 को तोका कोई 25 पोसरल ले हाहर्च पदान कोरीबो तार लगोते बिना मुलिया हिखा दिया अबो ये हिखु हकालोग अजी अर्बिन केजी बेले घुखना कोरीशे ब्रिहत हिद्धान तोलोई से तार लगोते कोआ होई से जी हकलोग पोरियालोग उपार्चन कारी कोभीडत मित्तु होई से हे पोरियालोग कोसिस्खत का कोई महें हाहर्च दिबो तेयाओ लुकोग 500,000 तोकार एककालीन हाहर्च दिया होब तेयाओ दिल्ली सरकारोग खिद्धान तो दिल्लीर बाखोट्टो लग पोरियालोग एमाहो दोख केजी बिना मुलिया रैसोंदिया होब पास केजी राज्जो सरकारोग परा पास केजी केंडर परा और एह हुगु क्यो तेया लुके कोई बापारीशे कोई से जिनके दोनों माबाप की मौत हो गई उन दोनों माबाप की चाहे करोना से मौत हुई या ऐसे भी परिवार हो सकते हैं जिसमें एक माबाप में से एक पहले से ही उसकी मौत हो चुकी थी और जो दूसरे थे उनकी अब करोना से मौत हो गई मतलब दोनों में से एक की कम से कम करोना से मौत हुई और बच्चे बनाथ हो गएए हैं ऐसे में हर बच्चे को ढ़ाई ढ़ाई हजार रुपे महीना दिया जाएगा पच्चिस साल की उम्र तक और उन बच्चों की शिक्षा फ्री की जाएगी उन बच्चों को मुफ्त शिक्षा दिलवाई जाएगी तो ये हमने काफी सोचा कि किस किस तरह से हम अपने लोगों की दिल्ली के लोगों की करोना की इस कठिन परिस्थितियों में मदद कर सकते हैं चार एहम कदम दिल्ली सरकार उठा रही है, अगले कुछ दिनों के अंदर इसको लागू कर दिया जाएगा, क्याबिनेट से इसको पास करा दिया जाएगा, ऐसे कई परिवार हैं जिनके यहां कमाने वाले व्यक्ति की मौत हो गई, वो व्यक्ति कमाता था, हर महीने घर में कुछ लेके आते थे, उन्हीं की वज़े से परिवार चलता था, ऐसे परिवारों में जिनके कमाने वाले व्यक्ति की मौत हो गई, उन्हें वो एक्स ग्रेशा एमाउंट के साथ साथ, धाई हजार रुपे महीने की पैंशन भी शुरू की जाएगी, अगर पती की मौत हुई, तो वो पैंशन पत्नी को मिलेगी, पत्नी की मौत हुई, तो वो पैंशन पत्नी को मिलेगी, अगर कोई व्यक्ति विवाहित नहीं था, तो उसके माबाप को वो पैंशन मिलेगी, लेकिन धाई हजार रुपे उस परिवार को हर महीने पैंशन दी जाएगी जहां जिनके परिवार में कमाने वाले व्यक्ति की मौत हुई है ऐसे बच्चे ऐसे कई लोग हैं जिन लोगों की करोना की वज़े से मौत हो गई उन सभी लोगों से हमारी सहनुभूती है हम समझ सकते हैं जब अपने किसी की मौत हो जाती है तो परिवार के उपर अपने उपर कितनी बड़ी गास गिरती है आपके इस लोगों को इस ख्षती को हम पूरा तो नहीं कर सकते हैं लेकिन इस मुसीबत के घड़े में आपको थोड़ी सी मदद कर सकते हैं तो ऐसे हर परिवार को जिनके यहां करोना की वज़े से मौत हुई है उन्हें पचास-पचास हजार रुपए का मुआफ़जा दिया जाएगा एक्स ग्रेशे अमौंट मुआफ़जा दिया जाएगा तीसरा करोना की इस महमारी के दौरान एक आम आदमी को चारों तरफ से मार पड़ रही है करोना की वज़े से लॉकडाउन लगाना पड़ा है लॉकडाउन की वज़े से लोगों की रोज़गार खतम हो गए कई लोग ऐसे हैं जिनके घर में खाने की भी दिक्कत हो रही है, राशन की दिक्कत हो रही है जिनके घर में करोना हो जाता है, उनको दस तरह की समस्याई है उनको बिमार आदमी को लेके अस्पताल लेके जाना पड़ता है सरकारी अस्पतालों में तो इलाज मुफ्त है लेकिन प्राइवेट अस्पताल के अंदर अच्छा खासा पैसा लग जाता है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके घर में उनके अपने अपने लोगों की मौत हो गई जो उनके कमाने वाले थे उनके घर में उनकी मौत हो गई अब घर में कोई कमाने वाला नहीं बचा कई बच्चे ऐसे हैं जिनको मैं जानता हूँ जिनके दोनों माबाप चले गए कई बुजूर्ग ऐसे हैं जिनके कमाने वाले बच्चे चले गए पिछले कुछ दिनों से हम लोग इसी के उपर मन्थन कर रहे थे कि किस तरह से इस वक्त हम हमेशा कहते हैं कि दिली के 2 करोड लोग हम सब एक परिवार हैं किस तरह से इस वक्त हम लोगों की समस्याओं को दूर कर सकें तो आज स्विचार मन्थन के बाद चार हम लोग घोशनाएं करने जा रहे हैं और मैं उमीद करता हूं कि ये जो चार कदम हम उठाने जा रहे हैं इस से लोगों को इस मुसीबत के वक्त में काफी राहत मिलेगी पहली चीज़ दिली में बहत्तर लाख लोग ऐसे हैं जिनके बास राशनकार्ड है जिनके बास राशनकार्ड है उनको सरकार हर महीने पाँच किलो राशन देती है चार किलो गेहुं एक किलो चावल इस महीने ये पांच किलो राशन जब देती है सरकार हर महीने तो उनसे थोड़े बहुत पैसे लिये जाते हैं इस महीने ये राशन उनको फ्री दिया जा रहा है उनसे पैसे नहीं लिये जाएंगे इसके अलावा पांच किलो और राशन केंद्र सरकार से प्रधान मंतरी जी की स्कीम के तहट और दिया जा रहा है वो भी मुफ्त दिया जा रहा है तो हर राशन काड़ धारी को 10 किलो राशन इस महीने मिल रहा है जो कि मुफ्त होगा 5 किलो दिली सरकार की तरफ से और 5 किलो केंदर सरकार की तरफ से लेकिन दिल्ली में केवल 72 लाख राशनकाड़ धारी हैं, ये 72 लाख का कोटा केंदर सरकार ने हर राज्य का एक कोटा फिक्स किया है कि इतनी राशनकाड़ धारी होंगे, तो नए राशनकाड अभी नहीं बन सकते, लेकिन ऐसे कई लोग हैं जो गरीब हैं, उनका उन लोगों के लिए जिनके पास राशनकाड नहीं है, उनको भी दिल्ली सरकार अब राशन देने जा रही है, जो जो लोग कहेंगे कि हम गरीब हैं, हमें राशन चाहिए, उन लोगों को राशन दिया जाएगा झाल